प्लानेट पॉलीवूड रन्बीर कट्रीना का तूट सकता है सपना रन्बीर कट्रीना को शायद अब नहीं देख पाएंगे उनके फैंस एक साथ शिदत से जिस सपने को रन्बीर कट्रीना ने देखा वो शायद नहीं हो पाएगा अब पूरा एक ऐसा सपना जिसे पूरा करने के लिए रन्बीर कट्रीना ने लगा दिया अपना सब कुछ पैसे से लेकर अपना कीमती वक्त सब कुछ बिना सोचे समझे इन दोनों स्टार्ज ने किया खर्च लेकिन कट्रीना और रन्बीर का ये खुबसूरत सपना पूरी तरह से हो सकता है चकना चूर जूम को एक्स्क्लूजिव सोर्से से एक ऐसी इन्फरमेशन मिली है जिसे सुनकर रन्बीर काट्रीना की चाहने वालों का तूट सकता है दिल फिल्म अजब प्रेम के घजब कहानी के बाद इन दोनों स्टार्ज को फिर से सिल्व स्क्रीन पर देखने का सपना अब शायद सपना ही रह जाएगा क्योंकि रन्बीर काट्रीना की मच टॉक्ट अबाट फिल्म जग्गा जासूस के शेल्व होने की आ रही है खबरें जी हाँ जग्गा जासूस शायद ही अब रिलीज का सूरज देख पाई सौर्सिस का कहना है जग्गा जासूस को जैनूरी 2016 से फिर से रीशूट किया जाना था जिसके लिए रन्बीर और काट्रीना ने अपनी टेट्स भी दे रखी थी लेकिन अब खबर आ रही है कि इस फिल्म को लेकर एक के बाद एक आ रही प्रॉब्लम्स के बाद रन्बीर कपूर ने खुद इस फिल्म को शेल्व करने का फैसला कर लिया है और कहा जा रहा है कि रन्बीर ने अपनी जैन्यूरी की टेट अब राजकुमार हीरानी को दे दी है जो कि संजैदत की बायोपिक पर काम शुरू करने जा रहे हैं साफ है ये रन्बीर और काट्रीना के लिए पर्सनल सेट बैक हो सकता है क्योंकि जग्गा जासूस में ना सिर्फ रन्बीर एज अन अक्टर काम कर रहे थे बलकि वो इस फिल्म के प्रोड्यूसर भी थे वैसे इस न्यूज की कानफिर्मेशन के लिए जब हमने काट्रीना कैफ से बात की तो काट्रीना ने इस न्यूज को रूमा का नाम दे दिया कैट के मताविक इस फिल्म की शूटिंग जैनूरी महीने में ही होने वाली है वेल काट्रीना तो इस न्यूस को घलत बता रही हैं लेकिन जब इस फिल्म के डिरेक्टर अनुराग बासू से इस मामले में हमने बात करने की कोशिश की तो उनकी तरफ से हमें कोई रिप्लाइ नहीं आया जी हाँ अनुराग ने फिल्हाल इस मामले में चुप्पी साध रखी है वेल चलिए हो सकता है काट्रीना कैव जो कह रही हैं वही सचो और फैंस की तरह हम भी यही चाहेंगे कि ये दोनों स्टार्स आएं एक साथ ब्यूरो रिपॉर्ट जूम मुंबाई